खबर रिवा से है जहां सुपरिस्पिसलिटी हॉस्पिटल की चिकित्सकों की द्वारा किये गए सफल ओप्रेशन और अच्छी उपचार की आप खबर देखते और सुनते रहते हैं लेकिन इसी अस्पताल से ऐसी खबर आ रही है जो दिल को जगजोर देगी दरसल एक पेसेंट को 24 दिसंबर को सीने में दर्द के कारण भरती के लिए लाया गया था लेकिन यहां की चिकित्सकों ने ECG करा कर उसे छुट्टी दे दी लेकिन जब मरीज को फिर 26 तारीक को सीने में दर्द हुआ तो पुना परिजन लेकर अस्पताल पहुँचे तो यहां की चिकित्सकों ने मानसिक वार्ड में भरती कराने की बात कही जहां से मानसिक वार्ड की चिकित्सकों ने देखकर मानसिक बिमारी ना होने की बात कह दी और मरीज को घर भेज दिया, इसके बाद मरीज की हालत बिगरती गई, तो परिजन सुपर स्पेसलिटी हॉस्पिटल लेकर पुना पहुचे, जहाँ पुना ECG हुई और कोई तकलीफ ना होने की बात कही गई, और संजय गांधी अस्पताल रिफर कर दिया, जहाँ कुछी समय के बाद मरीज की मौत हो गए, जिससे आक्रोसित परिजनों ने आरोप लगाया कि सुपर स्पेसलिटी अस्पताल में सिर्फ पहुच वालों का उप्चार होता है, जिनका यहाँ कोई नहीं होता, उसे डॉक्टर हाथ तक नहीं लगाते, आईए आपको सुनाते हैं मृतक के परिजनों ने किस तरह के गंभीर आरोप लगाए हैं? बहुत तिकत हो रही सी सीने में दर्ब हो रही थी, उसे मां दुवारा लाया कल देखे, इसके बाद कुछ एक गोली तक एक टैबलेट तक नहीं दिये, आप ले जाओ संजय गांधी में दिखाओ, मैं ले गाया संजय गांधी में वहां दिखाए, वहां ट्रीटमेंट बग बगाया देखे, आप जाओ ये ठीक है, उसे पूरी गलती यहां से इन्गनी है, यह लोग डाक्टर लोग जो है, यह जो प्राइबेर्ट क्लीनिक में देखते हैं, तो यह मरीज को धंग से देखते हैं पैसे के कारें, और यहां जो सासन से पैसा ले रहे हैं, तो इसका चल दिये, ठोड़ा निहां, देखे, दूरी से, किसी मरीज को टच नहीं करते हैं, कि मरीज को टच कर ले, अटच करने के बाद उसका देख ले, इनके इश्टाप के हो, तो यह पूरा अपना जीजान लगा देते हैं, उसको पूरी तरह से देखने के लिए, हाँ पूरा इ अब आज मरीज को गए, तो बोल दिये का मेरी क्या गलती है, जो मृतक है, इनका क्या नाम है, इनका कहा की रने वाले हैं, अब लूँ, यह जवा की हैं, COVID-19 है je मृत हैं, इनका कहा करते हैं, अब लूँ एक करते हodsे, इनका कले हैं, इनका क्या नाम है, इनका कहा हैं, पूरा अाम है।